अगर आपको पसंद आये तो आप प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए इसके अंदर रोज के फ्लार बनाने के लिए हमने पांच चेन पहले बनाई है पांच चेन बनाने के बाद हमने जोइंट कर देंगे सिंगल क्रोशेट से फिर हम पांच चेन बनाएंगे पांच चेन बनाने के बाद में हम जो गुला बनाया है उसमें डबल क्रोशेट बनाएंगे फिर दो चेन बनाएंगे फिर डबल क्रोशेट करेंगे जो डबल क्रोशे दो चейन और डबल ख्रोशिट करते हैंicable 10 अ कि लिगर 10 खाने बनाने के बाद हम इनके प्टर्स बनाएंगे पेतल बनाने के लिए हम क्या कर रहे हैं पहले हमने इक सिंगल ख्रोशिट किया है फिर हम माँ दबल ख्रोशिट करेंगे तो यह डबल प्रोशेट करते हैं अब फिर दो बार हम जो है चार फंदे बनाते हैं प्रोशेट के चार के तीन तीन से फिर दो दो से फिर एक और जिस तरह से हम increasing order में बनाते हैं उसी तरह हम decreasing order में बनाते हैं और जो हम एक खाने के अंदर इस तरह से बनाने के बार में जब हम half pro shit करेंगे तो वो next वाले खाने में करते हैं और उसके बाद next वाले खाने में फिर पूल उसी क्रम में चलेंगे और जब हमें close करना है पैटल को तो हम अगले वाले खाने में पैटल को close कर देते हैं इस तरह से ये पैटल हमारे बड़े गयों के इसम बियों बनते हैं कि इस तक साट चान है इन दस खालों पर फाज बाएंगे कि इस तक से पाज बनाने पर ग्लास में वीचे के उसको करें लिए आपक्र शोच भाज बनाएगे अब धियों में सर बनाना है पत्ल्स का उसके लिए पत्ल में है मांची इंपनाने के बाद एक खाना शुद्र के दिमाई जो अधिन को चैनल पर जासे मनें नहीं इंट डवल पूशन के दो पैट साइट से पूशन डाल करते हैं को अधिन दवल पूशन बनाएंगे इस तल से रम पाच जाब बना शुद्र के लिए हके बाद छिए सब्सक्राइभ एक से फूल पर चांब के त्यार हूँ गी इस तरह से तरह से हमारे चीमबर साइट राखे जाए लाइन जो बेस हम त्यार कर रहें दूसरे पेटल के लिए इस तर से बनाती जाएंगे और बनाने के बाद पाचों के बाद जब पूरा सर्कल कंप्लीट हो जाएगा तब हम जो है नेक्स पेटल के लिए शुरुआत करेंगे इसमें भी हम जितना बड़ा पैटल बनाना चाहत हैं उस तरीके से यूज करते हैं पहले हाफ क्रोशेट सिंगल क्रोशेट फिर हाफ डबल क्रोशेट फिर डबल क्रोशेट डबल क्रोशेट डबल क्रोशेट दो बार या तीन बार जितनी बार भी अपना चाहें फिर उसके बाद चार फंदे का क्रोशेट बनाएंगे यह हम दो या तीन बार रेपीट कर लेंगे उसके बाद जैसे इन्क्रीजिंग ओरर में हमने बनाया है हाप डबल क्रोशेट बनाएंगे हाफ डबल क्रोशेट मनाने के बार सिंगल क्रोशित बनाएंगे और उसके बाद नेक्स चैम्बर में सेम जिस और मैं हमने I am increasing or decreasing order में जो पहला पेटल बनाया है उसी तरह से हम दूसरा पेटल बनाएं इसको जो यह हमने पेटल रोस पेटल बनाए है यह रोस का फ्लार बनाया है इसके लिए हमने जो है वो एक वीडियो बना रख घाहे है जिसके कि आप जिसे रेफर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में जो है आपको उसका लिंक दे दूंगी अगर आप चाहें तो देख सकते हैं कि इस तरह से मारा यह रोज का फ्लार बनके तो पड़ल बने हैं यह को प्रीट हो जाता है बनाने के बाद इसको लोज कर देंगे हैं इस तरह से मैं तीन रोज के फ्लार बनाई है और तीन रोज फ्लार बनाने के बाद हमने एक दूसरे से अटैच कर देंगे और उसके बाद अब हम ने कहके है कि यूपिन लिया यूपिन लेकर के एक पंदा बनाते हैं पंदा बनाने के बाद यहां पर मैंने रेड कलर का थ्रेड उस किया है यलो रेड का कॉम्बिनेशन जिससे शादी विवाह पर इस दो मैं जो शुब कार्यों में मानते हैं कि इस तरह के जो कलर्स उते हैं इसलिए मैंने रेड और येलो कलर यूज किया है तो रट कलर से हम जो है यह यू पिंग से बनाएंगे इसमें एक फंदा बनाया एक फंदा बनाने के बाद घोशेट से जो है कर दो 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 कर कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 इस तरह से हम जो है कंटिनियूसली जोड़ते चले जाएंगे यह देखिए इस तरह से हम जोड़ते जाएंगे तो यह एक नेट टाइप का फॉर्म हो जाएगा और देखने में यह बहुत अच्छा लगता है यह देखिए यह कितना अच्छा सा डिजाइन बनता जा रहा है बस थोड़ा ध्यान रखना है कि यह लूप सीधे करके हम जोड़ते जाएं झालब से अच्छा लगते जाएंगे जाएंगे प्रचा लगते जाएंगे जाएंगे यह पूरी लेयर जोडने के बाद हम बाहर जो हमने औरेंज कलर के रोज बनाए हैं उनको हम अलग बाहर की ओर लूप से अटैच करते जाएंगे और इस तरह से जितने चाहें हम घने अगर बहुत घने करके जोड़ना चाहें तो हम बहुत घने करके औरेंज कलर के रोज जोड़ सकते हैं ये जिस भी कलर में आप चाहें उस कलर के रोज बना करके इसमें अटैच कर सकते हैं मैंने यहाँ पर इसमें च्छे या साथ रोज अटेच्च किये हैं देखे इस तरह से लूप को जोड़ते हुए माकरी तक जाते हैं और जाकर के हम आपस में दोनों जो सिरे हैं इस लेज के वो आपस में जोड़ करके उसको क्लोज कर देते हैं अब आप कर दूपकों जा हम कर देए कर देग हात ugly तो युर नड़ से लुप अट्व Mir अनकें झाल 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 कम्प्लीट होने के बाद में हमने देखे रोज दूसरे कलर का बना करके अटेच कर दिया है चाहें तो इसके अंदर मोती जो हैं मैचिंग कलर के लेकर के भी हम बाहर के लिटका सकते हैं पर मैंने प्रोशे से यही रोज बना करके ही उसके साथ में अटेच कर दिया है या अल्टरनिट करके रोज और मोती इस तरह से भी हम लगा सकते हैं अब एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर के बीच में जाने के लिए हम थोड़ा सा लंबी चेन बनाई है ऐसे लंबी चेन बना बना के हम लटका करके दूसरे फ्लावर तक जा सकते हैं अल्टर से लंबी चेनिस पोड़ा संदा रहा भी हो ये मोदावर लंगर के दोटे बीच Θव खוёт का है झाल झाल